दोस्तो सवाल बहुत सारे हैं लेकिन वीडियो काफी छोटा है दोस्तो इस वीडियो में आज बात करेंगे C.U.S.T. 2022 PG Courses के बारे में क्योंकि PG Courses का कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है इसकी वज़ा से हम आपके लिए एक पर्टिकलर वीडियो लेकर आए हैं जिसमें सारी इंफॉर्मिशन आपको PG Courses related डेंगे दोस्तो सवाल काफी है जैसे के दोस्तो पहला सवाल है C.U.S.T. Entrance Test क्या है दूसरा सवाल है कौन-कौन सी इनुवस्टीज है जो C.U.S.T. 2022 के थूप PG Courses में एड्मिशन लेंगी तीसरा सवाल है दोस्तो इसके जो फॉन है PG Courses के ये कब से स्टार्ट होने वाले है चौता सवाल है C.U.S.T. PG Entrance Test कब होगा और फिफ्ट सवाल सवाल नहीं है वो हमारी तरफ से एक सजेशन है अगर आप PG Courses में एड्मिशन लेना चाहते हैं C.U.S.T. के थूप तो उसमें क्या के चीज़ें आपको ध्यान रखनी है ये इस वीडियो में किलियर करेंगे तो सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करें जी यहां दोस्तो आखिर में क्या-क्या चैनजिज है जो आपके नॉर्मल कॉमन एंट्रेंट्स टेस्ट हुआ करते थे जो नॉर्मल दो इनुवर्स्टी ज मिलका कराती है या सिंगल इनुवर्स्टी कराती थी उससे कैसे तो दोस्तों यह जो Central University's Common Entrance Test है यह बिलकुल UG और PG सेम ही रहेगा तो हमने UG के लिए बताया था कि आखिर CU-CET 2022 जो Entrance Test है वो क्या है वीडियो आपको आई बटन में मिलेगा और हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे मिलेगा What is CU-CET 2022? तो उसमें जाकर आप देख सकते हैं आपका जो Confusion है वो किलियर हो जाएगा कि आपका जो CU-CET 2022 PG Courses के लिए है वो कैसे different है तो दोस्तों यहाँ पर दूसरा सवाल हमारा आता है कौन-कौन सी Universities है जो PG Courses में admission लेंगी CU-CET 2022 के through तो दोस्तों हम आपको बताते हैं सबसे पहले जो Universities Common Entrance Test के through PG Courses में admission नहीं लेना चाहती है वो हैं Delhi University Nalanda University, South Asian University Jamia Milia Islamia, JNU और AMU दोस्तों यह कुछ Universities हैं जो अपने PG Courses के लिए अपना खुद का entrance test कराएंगी यह Central Universities Common Entrance Test के through admission नहीं लेंगी दोस्तों इसके अलावा और जो Universities Common Entrance Test के through PG Courses में admission लेंगी वो यहाँ पर देखें लिस्ट मैंने आपको दिखा दी है Central University of Gujarat Central University of Haryana यह सारी लिस्ट है आप अच्छे से पढ़ लें यह सभी Universities हैं जो CU-CET 2022 के through Common Entrance Test कराएंगी और उसके through admission लेंगी तो दोस्तों यह जो CU-CET है यह काफी सालों से चला रहा है और इस साल भी होगा लेकिन difference क्या है कि इस बार जो UG का CU-CET exam है वो कंपल सरी कर दिया है सभी Central Universities के लिए अब यहाँ पर PG Courses की बात आती है PG Courses में जितनी भी Central Universities हैं वो सभी इसको कंपल सरी करेंगी या नहीं करेंगी यह आने वाले टाइम में पता चलेगा फिलाल यह कुछ University की लिस्ट है जिन में CU-CET 2022 के through PG Courses में admission होगा और जो मैंने पहले आपको बताया उन universities में नहीं होगा लेकिर अगर गवर्मेंट इसको कंपल सरी करती है तो सभी Central Universities को अपने PG Courses के admission CU-CET 2022 के through कराने होगे लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक सवाल जो अपने आप में बहुती जादा सब को परिशान कर रहा है कि जब UG Courses के notification अभी तक आ चुके हैं तो PG Courses का क्यों नहीं आया तो दोस्तों हम आपको बताते हैं जैसे ही UG Courses के form खतम होंगे 6 मई को उसके बाद में PG Courses को लेकर notification जारी कर दिया जाएगा लेकिन तब तक आप वेट करिए और हमारे YouTube चैनल के साथ बने रहीए जिससे के आपको सभी आने वाली जानकर यहां मिल सके इसके अलावा दोस्तों जो हमारा अगला सवाल था के PG Courses के लिए CU Set 2022 के जो form है वो कब से start होने वाले हैं तो दोस्तों हम आपको बता दें मई के last week में या फिर मई के middle में ये form start हो जाएंगे क्योंकि notification में के starting में ही जारी कर दिया जाएगा अब बात करेंगे entrance exam date क्या है CU Set PG की तो दोस्तों हम आपको बता दें ideally ये जुलाई के middle में होगा या फिर जुलाई के last में होगा क्योंकि CU Set PG का जो entrance test है वो CU Set UG के entrance test के बाद ही होगा इसके अलावा दोस्तों एक additional information जो मैं आपको देना चाहता हूँ कि अगर आप किसी PG course में admission लेना चाहते हैं तो अपनी university में जाकर इसके बारे में confirm करें किसी भी net से देखे हुए video पर भरूसर ना करें क्योंकि जितनी भी universities हैं सबके अपने अपने अलग system है किसी universities में कुछ जो particular courses हैं उनके अलावा सभी में CU Set 2022 applicable होता है कुछ universities में सभी PG courses में apply होता है तो सभी universities के system है वो अलग है आपको ये चीज अपनी university में पता करनी है कि आपकी university में जो particular course है चाहें वो MBBS हो या M.TEC हो M.TEC कोई भी master degree course हो तो उसके लिए आप university में जाकर पता करें कि यहाँ पर CU Set 2022 के through admission होगा या फिर direct आपका अपना entrance test होगा तो ये चीज आप अपनी university में जाकर पता कर सकते हैं दोस्तों हमारी जो CU Set PG entrance test के बारे में जानकरी थी वो यहीं तक थी इसके अलावा कोई additional question आपके पास है तो हमारे comment section में आकर हमसे कूछ सकते हैं इसके अलावा CU Set की playlist हमारे वीडियो के description में मिलेगी महां से जाकर उस playlist में आप CU Set से संबंदित सभी जानकरीया ले सकते हैं चाहे वो PG course से संबंदित हो या फिर UG course से हो ओके फिरेंट्स हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक मिलते हैं फिर सेखने वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए